दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 16 अक्टूबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा एक सौ इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन किया? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा मुंबई में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बारहवीं सिटी गैस वितरण बोली शुरू की है? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों हरदीप सिंह पुरी ने, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राजनीतिक नेतृत्व के लिए दिलीप सिंह सौंदर्य पुरस्कार मिला है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आर कृष्णमूर्ति जी को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में आईओसी ने चार्टर के उल्लंघन के लिए किस देश की ओलंपिक समिति को निलंबित किया है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा रूस की, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में सीआईसी ने आरटीआई अधिनियम लागू होने की कौन सी वर्षगांठ मनाई है? तो पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवीं वर्षगांठ, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। देखिए, डेली करंट अफेयर की PDF लेने के लिए Only Top Study App को Download करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा, उसके बाद में आपको यहाँ से डेली करंट अफेयर की PDF मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपको मास्टर PDF लेनी है दोस्तों, जिसमें सारे सब्जेक्ट आ जाते हैं, ठीक है, इसमें करंट अफेयर भी आ जाएगी, Static GK भी और बाकी हिस्ट्री ज्योग्राफी, ये सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे, और ये PDF आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। जैसे Lucent Book दोस्तों सभी एग्जाम के लिए होती है, वैसे हम हमारी ये मास्टर PDF हर एक एग्जाम को कवर करती है और इसमें से क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में आते हैं। अब इस PDF को आप मात्र एक सौ सत्तर रुपये में ले सकते हैं और इस PDF को आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी ले सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है वहाँ से भी आप क्लिक करके इस PDF को ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर हर एक स्लाइड में यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में चौथे एशियाई पैरा खेल कहाँ शुरू हो रहे हैं? छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चीन में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर लॉन्च किया है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तमिलनाडु, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में ईसीआई ने किस रा, राज्य विधानसभा चुनाव की तारीखों में बदलाव किया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने दोस्तों किस राज्य विधानसभा चुनाव की तारीखों में बदलाव किया है? तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजस्थान की, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की टीम विश्व कैडेट शतरंज चैंपियनशिप से हट गई है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत की टीम, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित कैम्ब्रियन पेट्रोल 2023 सैन्य अभ्यास में भारतीय सेना ने कौन सा पदक जीता? सेशन अच्छा लगे दोस्तों लाइक भी करते रहिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। और ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर आती है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, वीडियो को रेगुलर फॉलो करिए, तभी जाके आपका पूरा जो करंट अफेयर है वो कंप्लीट हो पाता है और कर, करंट अफेयर में कभी भी आप पीछे नहीं रहेंगे। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोल्ड मेडल इसमें जीता है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में एफ आई डी ई विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 किसने जीता? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रौनक साद साधवनी ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में किस देश के पूर्व कप्तान एलिस्टर कुक ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों इंग्लैंड, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
हाल ही में किसने महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 के लिए जूही शुभांकर का अनावरण किया है? तो राइट आंसर रहेगा हेमंत सोरेन ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में किस भारतीय को पुरुष विश्व एथलीट ऑफ द ईयर के लिए नामांकित किया गया? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा नीरज चोपड़ा जी को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाल ही में विश्व बैंक विकास समिति की 108वीं बैठक कहाँ हुई? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है मोरक्को में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अक्टूबर 2023 में सेना प्रमुख मनोज पांडे ने किसे प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कॉलर से सम्मानित किया है? नागर रेजिमेंट की तीसरी बटालियन को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा दोस्तों। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, विश्व छात्र दिवस किस दिन मनाया जाता है? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पंद्रह अक्टूबर को, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अठारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने भारत में ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? अठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रिलायंस समूह के साथ, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा अठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में बुसान फिल्म फेस्टिवल में किस एशियाई टीवी सीरीज सॉरी सीरीज को सर्वश्रेष्ठ सीरीज का पुरस्कार दिया है? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्कूप को, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सहयोग के आ, से कहाँ पर महेंद्र राष्ट्रीय सेकेंड सेकेंडरी विद्यालय भवन का उद्घाटन किया गया? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों नेपाल में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा।
तो 20 में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं, ये थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा शतक लगाने का महारिकॉर्ड किस भारतीय ने बनाया है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा हॉकी, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में भारत और किस देश के बीच पांचवा वार्षिक रक्षा संवाद हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत और फ्रांस के बीच, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। Only Top Study App को Download नहीं किया तो ऐप Download करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से Daily Current Affairs की PDF मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और मास्टर PDF लेने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं onlytopstudy.com, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे जा सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर पे जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो आपको लिंक मिलेगा एक मास्टर PDF का। <clears throat> उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले पाएंगे, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी लिंक सबसे पहला लिंक दिया गया होगा, उस पर भी आप क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले सकते हैं। मास्टर PDF, मास्टर PDF सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें सारे सब्जेक्ट को बहुत ही अच्छे ढंग से कवर किया गया है, इसमें सारे सब्जेक्ट आ गए, तो आपको अलग से कोई PDF बुक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मात्र एक सौ सत्तर रुपये में दोस्तों पूरी लाइफ टाइम के लिए आप ये PDF ले सकते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।